हे पितृदेव, आप हमें अपना आशीर्वाद दे दीजिए। हम आपके चरणों में अपना सिर झुकाते हैं और आप हमारे सिर पर हमेशा दया का हाथ रखिए। सबसे पहले हम शिव पुत्र भगवान गणेश की पूजा करते हैं, तत्पश्चात हम अपने घर के देवता पितृदेव की पूजा करते हैं। हे पितृदेव, आप हम पर हमेशा अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें और हमारे मन को संतुलित रखिए। हे पितृदेवा, आप हमें आगे का रास्ता दिखाइए, हमें मुक्ति प्रदान कीजिए। आपने हम सब पर बहुत ही उपकार किया है, जो आपने हमें मनुष्य योनि में जन्म दिया। जिस किसी के भी मातृ व पितृदेव उनसे प्रसन्न होते हैं, उन्हें कभी भी किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होती है। हे पितृदेवा, आपकी जय हो, जय हो, जय हो। आपका ऋण उतारे बिना हमारी मुक्ति नहीं हो सकती है। आपका यश तो हर दिशा में फैला हुआ है और हमारे संकट आप ही दूर कर सकते हैं। इस सृष्टि के आधार स्वयं नारायण देव है और इस सृष्टि के आप एक अंश है, अर्थात हमें रास्ता दिखाते हैं। ईश्वर की पूजा करने का हमें आदेश देते हैं और हमारे भाग्य आपके हाथों में ही है। झुंझुनू जिले में आपका दरबार सजा हुआ है और आप वहाँ पर देवताओं के संग विराजते हैं। जब पितृदेव हमारे प्रसन्न होते हैं तब वह हमारी हर इच्छाओं को पूरी करते हैं, किंतु जब हमारे पितृदेव हमसे निराश होते हैं तो वह हमारी बुद्धि का भी नाश कर देते हैं। पितरों की महिमा सबसे अलग है, जिसका गुणगान हर कोई करता है। तीनों मंडलों में आप ही विराजमान हैं। आप शिव में बसते हैं और सूर्य में शोभायान हैं। हमारी सब संपत्ति आपकी ही दी हुई है और मैं अपने परिवार सहित आपका सेवक हूँ। पितरों को छप्पन भोग नहीं चाहिए, क्योंकि वह तो बस शुद्ध जल से ही प्रसन्न हो जाते हैं। आपके भजन सभी को सुख देने वाले हैं और फिर वह चाहे छोटे पितृ हो या बड़े, सभी एक समान ही पूजनीय होते हैं। सूर्योदय होने के साथ ही आपकी पूजा करनी चाहिए और पांच उंगलियों से आपको जल चढ़ाना चाहिए। आपके मंडल में ध्वजा पताका लगी हुई है और अखंड ज्योति जल रही है। आपकी महिमा तो सदियों पुरानी है और इसमें हमारी जन्मभूमि धन्य हो गई है। जो कोई भी यहाँ शहीद होता है उसे हमें मातृ भक्ति का संदेश मिलता है। पितरों की पूजा करने से धर्म या जाति आड़े नहीं आती तथा सभी धर्म व जाति को मानने वाले अपने अपने पितरों की पूजा करते हैं। हम सभी ने हिंदू धर्म में जन्म लिया है, जो हमारे जीवन से भी अधिक प्रिय है हमें। इस दिशा में माँ गंगा बहती है और यहाँ पर पितरों का तर्पण किया जाता है। पितरों के आशीर्वाद से ही हमें प्रभु की शरण मिलती है। हम सभी चौदस को आपके नाम का जागरण करवाते हैं और अमावस्या के दिन आपकी धोख लगाते हैं।
श्राद्ध पक्ष के समय सभी अपने अपने घर पर पितरों की पूजा करते हैं। जिस भी घर में पितरों का वास होता है, वहाँ सब कुछ मंगल ही मंगल होता है। हे पितृदेवा, आप हमारी प्रार्थना सुन लीजिए। जो कोई भी आपका प्रतिदिन ध्यान करता है, उसके जैसा कोई भक्त नहीं होता है। आप तो अनाथ लोगों को भी सहारा देते हैं और दीन बंधुओं पर अपनी कृपा दृष्टि हमेशा रखते हैं। ईश्वर ने चारों वेदों की रचना की है और आपने अपने भक्तों के मान सम्मान की रक्षा की है। जो कोई भी पितरों का नाम लेता है, उसके जैसा धन्य कोई व्यक्ति नहीं होता है। जो पितरों के चरणों में अपना सिर झुकाते हैं, उसको नौ की नौ सिद्धियाँ प्राप्त होती है। जो भी पितरों की पूजा करता है, उसका सब मंगल ही मंगल होता है। जो पितृदेव के चरणों का ध्यान करते हैं, उसकी जल्दी ही मुक्ति होती है। जो पितृदेवों का भजन करता है, उसे चारों तरह के फल की प्राप्ति होती है। हे पितृदेवता, आप ही हमारे कुल देवता हो, आप ही हमारे देवता हो, आप ही हमारे गुरुदेव हो और आप सभी को अपने प्राणों से भी अधिक प्यारे हो। जो कोई भी सच्चे मन से पितरों से कुछ मांगता है, उसकी हर इच्छा वे पूरी करते हैं। पितरों का यश तो हर जगह व्याप्त है और हजारों मुंह भी उसका बखान नहीं कर सकते हैं। मैं तो मंदबुद्धि व दुखी मनुष्य हूँ, मैं किस विधि से आपकी पूजा करूँ? हे पितृदेवा, आप मुझ पर दया कीजिए और अपनी वह भक्ति व शक्ति जो है मुझे प्रदान कीजिए। हम सभी को तीर्थों व अपने घरों में पितरों को स्थान देना चाहिए, उनकी सदैव पूजा करनी चाहिए और सच्चे मन से उनका नाम लेना चाहिए। इससे हमारे सब रुके हुए काम बनते हैं। झुंझुनू में हम सभी के पितृ देवता विराजते हैं। जो कोई भी उनके दर्शन कर लेता है, उनके सभी बिगड़े हुए काम बन जाते हैं और उनका उद्धार होता है। जो भी झुंझुनू धाम जाकर पितरों की पूजा कर लेता है, उसका जीवन तो सफल हो जाता है। पितरों के चरणों की धूल ही मिल जाए या उनकी थोड़ी बहुत कृपा दृष्टि हो जाए तो हमारा जीवन सफल हो जाता है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही वीडियो के साथ आगे मिलेंगे। धन्यवाद।